2024 के चुनाव परिणाम सामने आ चुके हैं और अब nda एक बार फिर सत्ता में है, लेकिन बीजेपी बहुमत से दूर है। लेकिन इन सब के बीच एक बड़ा सवाल सामने आया कि एक ऐसा कदम अगर बीजेपी नहीं उठाती तो शायद nda की भी सत्ता में वापसी नहीं होती, और वो दो ऐसे राजनीतिक दलों को अपने साथ जोड़ने का क्रम रहा। दरअसल उत्तर और दक्षिण में दो ऐसी राजनीतिक पार्टियां हैं जिसे बीजेपी ने अपने साथ लाया, nda का हिस्सा बनाया और फिर एक बार चुनावी मैदान में उतरी। और ये दो ऐसी राजनीतिक पार्टियां हैं जिनकी वजह से nda बहुमत के करीब जाती दिखाई दी और एक बार फिर सत्ता में वापसी हो पा रही है। और वो दो पार्टियों में सबसे बड़ा नाम दक्षिण से आंध्र प्रदेश से चंद्रबाबू नायडू की पार्टी टीडीपी तेलुगुदेशम पार्टी का नाम है, जिसने ना सिर्फ लोकसभा चुनाव में बेहतरीन प्रदर्शन किया बीजेपी के साथ मिलकर के, बल्कि विधानसभा चुनाव में भी जबरदस्त जीत हासिल की बीजेपी के साथ जुट करके। ऐसे में एक बड़ा आंकड़ा बीजेपी के बाद टीडीपी का है, जो nda के इस ग्राफ को बहुमत तक पहुंचाता दिखाई दे रहा है। और इसीलिए इस चुनाव परिणाम में nda अगर सत्ता में वापसी कर रही है तो चंद्रबाबू नायडू की टीडीपी तेलुगुदेशम पार्टी का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। और अगर ये धुरी कहीं भी हिलती है तो पूरा nda हिलता दिखाई देगा। दूसरी एक अहम पार्टी जो उत्तर भारत से है, बिहार राज्य की जेडीयू जनता दल यूनाइटेड। nitish kumar ने चुनाव से पहले ही एक बार फिर बीजेपी के साथ आने का फैसला किया और बीजेपी के साथ मिलकर लिया गया ये फैसला इस लोकसभा चुनाव में nda को सत्ता में वापस लाता दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये एक ऐसा राजनीतिक दल है जिसके बगैर शायद nda का ये ख्वाब भी कुछ अधूरा रह जाने की उम्मीद होती। तो दक्षिण और उत्तर से दो ध्रुव nda के ऐसे राजनीतिक दल हैं जिनके जरा भी हिलने से पूरा nda डामाडोल होता दिखाई दे सकता है, क्योंकि बीजेपी के बाद यही दो राजनीतिक दल टीडीपी और जेडीयू ऐसे बड़े राजनीतिक दल हैं जिनके पास वो आंकड़ा है जिससे कि nda की सरकार बनेगी। और इसीलिए भी ये चर्चा तेज होने लगी कि क्या इनमें से कोई एक या फिर दोनों आईएनडीआईए यानी विपक्ष के घटक दलों के साथ चर्चा में तो नहीं है, क्या ये अपने nda से दूर होने के पुराने फैसले पर एक बार फिर से आ तो नहीं जाएंगे। इन तमाम चर्चाओं के बीच ये लगभग साफ हो गया, उनकी पार्टियों की ओर से ये साफ कर दिया गया कि क्योंकि ये चुनाव से पहले लिया गया उनका फैसला था, इसलिए वो 100% nda के साथ ही रहेंगे। और ये उत्तर और दक्षिण के दो ऐसे ध्रुव हैं जिनकी वजह से एक बार फिर मोदी सरकार बनती दिखाई दे रही है।